Hello everyone, so welcome back to logic pathshala. So आज देखिए हम लोग क्या टॉपिक करने वाले हैं। सो, आज का जो टॉपिक है आपका वो है players and their nicknames. बिल्कुल जो भी फेमस फेमस Players हैं, स्पोर्ट्स पर्सन हैं, वो कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं हम लोग ये भी पढ़ेंगे, एंड वो किस नाम से पुकारे जाते हैं, क्योंकि उनके nicknames हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। So exam point of view से जो वीडियो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। सो इस वीडियो का आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगा? बिल्कुल टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। सो ज्वाइन करने के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होता है, आप ज्वाइन ज़रूर करें। तो चलिए फिर हम बिल्कुल अच्छे से इसको याद करने की कोशिश करेंगे कैसे हम इसे अपने दिमाग में फिट कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है, बहुत बढ़िया वीडियो होगी, तो please don't skip the video. तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। एंड स्टार्ट करने से पहले चलिए आप ही कुछ नाम सोच लीजिए। इन क्वेश्चंस का आंसर आपको वीडियो में मिलेगा। बेस्ट फिनिशर किसे कहा जाता है? सो ये निक नेम है, बेस्ट फिनिशर किसका है? कमेंट करके बताइएगा अगर आपको पता है इनमें से कोई भी। पॉकेट डायनामो किसे कहते हैं, ढींग एक्सप्रेस किसे कहा जाता है, बीस्ट ऑफ बर्डन किसे कहा जाता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए हैं। अगर नहीं आते तो don't worry, बिल्कुल निराश होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के दौरान सारी चीज़ें आप लोगों को पता चल जाएंगी। तो चलिए फिर let's start the video.
सबसे पहले हमारे पास है मेजर ध्यानचंद, और यहाँ पे आप देखिए निकनेम लिखे हुए हैं और यहाँ पे कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए साथ ही साथ। और इधर आपकी, इधर आपको उनकी पिक दिख जाएगी। ठीक है, तो ओवरऑल आपको सारी पीपीटी में ऐसा ही मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए मेजर ध्यानचंद। मेजर ध्यानचंद का संबंध कौन से स्पोर्ट्स से है? हॉकी से है, और इनको मैजिशियन ऑफ हॉकी और the wizard कहा जाता है, यानी हॉकी का जादूगर कहा जाता है। ठीक है, हिंदी में आपको हॉकी का जादूगर मिलेगा लिखा हुआ। तो देखो वैसे सभी को याद होना चाहिए ये लोग ये चीज़ें, पर फिर भी चलिए कर लेते हैं। देखिए आपने देखो ना, जो मजिशियंस होते हैं, जो विजर्ड्स होते हैं, मतलब जो जादूगर होते हैं ना, हम कितना भी ध्यान लगा लेना उनकी ट्रिक नहीं समझ पाते यार। वो इतनी जल्दी से ट्रिक कर जाते हैं कि लगता है पता नहीं ये कैसे पॉसिबल है। तो हम ध्यान लगा कर भी उसे समझ नहीं पाते। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान से क्या हो जाएगा, देखिए मेजर ध्यानचंद। और बाद में देखिए हम एक क्विक रिवीजन भी कर लेंगे ताकि आप लोग को सारी चीज़ें सटीक से समझ में आ जाएं। नेक्स्ट is PT Usha, इनका ये एथलीट हैं और ये इनको पेलो पेयोली एक्सप्रेस और गोल्डन गर्ल के नाम से जाना जाता है। हिंदी में भी सेम यही है। और ये भी ध्यान रखिएगा, फर्स्ट इंडियन वुमेन है जिन्होंने ओलंपिक इवेंट के जो है वो ये फाइनल में पहुंची थी। तो जो जो कुछ खास बात होगी वो भी मैं आपको बताती रहूँगी साथ ही साथ। अब याद कैसे करेंगे, देखिए पीटी, आपने देखो ना स्कूल में पीटी वगैरह करते हैं, तो आप ये समझ लो कि आपको पीटी करने के लिए पेमेंट मिल रही है। अब ये सोचो पीटी करने के लिए पेमेंट मिल रही है तो इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी और कहाँ मिलेगी। ये कि आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि भाई आपने स्कूल में पीटी करी, उसके लिए आपको पेमेंट भी मिल गई। सो पे से हो गया पेओली और गोल्डन अपॉर्चुनिटी से आपको गोल्डन गर्ल याद आ जाएगा, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट देखिए मिल्खा सिंह, इनका निकनेम है फ्लाइंग सिख और ये भी एथलीट है और ये पहले इंडियन एथलीट है जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीता था। तो याद रखिएगा, इनके ऊपर मूवी भी बनी थी भाग मिल्खा भाग, याद आया ना कुछ मूवी का नेम। सो, देखिए मिल्खा सिंह ना इतना मतलब भाग मिल्खा भाग, आप भाग से ऐसे याद कर सकते हो कि बहुत फ्लाई मतलब इतनी तेज़ भागते हैं जैसे कि दौड़ मतलब उड़ रही हूँ, फ्लाई कर रही हूँ, ठीक है। और ये सिख हैं तो आप लोग फ्लाइंग सिख ऐसे आप लोगों को थोड़ा सा इससे याद आएगा। इसके बाद देखिए है Sachin Tendulkar. I hope so ये सभी को पता होगा, मुझे ये याद करने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए ट्रिक का यूज़ आप वहीं करें जहां आपको ज़रूरत लगती हो। अगर आप डायरेक्ट चीज़ें याद कर सकते हो that's very good. Trick एक तरीके से आपको हेल्प करती है चीज़ें को और ज़्यादा याद करने में, ठीक है। सो, इनका संबंध क्रिकेट से, अब ऐसा मत कहना कि भैया हमें पता नहीं था, ठीक है। इनको मास्टर ब्लास्टर कहा जाता है, इनको बॉम्बे बॉम्बर कहा जाता है, इनको गॉड ऑफ क्रिकेट कहा जाता है, ठीक है। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, ये सारी सच बात है, तो ऐसे भी याद कर सकते हो आप लोग। इसके बाद है सौरव गांगुली, इनको दादा के नाम से तो बहुत ही फेमस है, दादा वगैरह इनको आपने देखा होगा कि जब ये ग्राउंड में रहते हैं तो भी दादा बहुत बोलते हैं इनको। बंगाल टाइगर बोला जाता है इनको, god of the off side बोला जाता है और संबंध तो इनका क्रिकेट से ही है। देखिए गॉड ऑफ क्रिकेट कौन हो गए, सचिन हो गए। आपने देखा ना सचिन और सौरभ पहले एक साथ पेयर में आते थे, सचिन सौरभ, तो सचिन है गॉड ऑफ क्रिकेट और ये है god of the off side. तो ऐसे आप लोग इसको याद रख सकते हैं। बाकी बंगाल टाइगर और दादा तो आप डायरेक्टली याद करेंगे। नेक्स्ट देखिए मैरी कॉम, इनका आप स्टेट भी याद रखिएगा क्योंकि यहाँ ना स्टेट भी पूछा जाता है, जिन जिन का स्टेट एग्जाम में पूछा जाएगा उनका मैं बताती चलूँगी। और बाकी देखिए सचिन तेंदुलकर और उन सबका स्टेट नहीं पूछते कभी भी। सो इनका निकनेम क्या है, मैग्निफिशिएंट मैरी और मीथोइलिमिया, ये इनका निकनेम और बॉक्सिंग से संबंधित है। ये six time world female boxing championship रही हैं, तो याद रखिएगा। अब देखिए हम इसको याद ऐसे ही कर सकते हैं, देखो मैरी से मैरी ही आ रहा है और एम से मैरी कॉम और एम से ही मणिपुर हो गया और एम से ही मीथोइलिमिया हो गया, ठीक है। तो सारी चीज़ें एम एम से हैं, तो आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा विराट कोहली। अब कौन नहीं जानता विराट कोहली को, भाई सब जानते हैं, वेरी फेमस फेमस क्रिकेटर, बहुत अच्छा खेलते हैं और किंग कोहली के नाम से फेमस है, तो कोहली कोहली तो कोहली कोहली याद हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद देखिए क्या है, महेंद्र सिंह धोनी, वही कूलेस्ट कैप्टन इनको कहा जाता है, कैप्टन कूल कहा जाता है और बेस्ट फिनिशर कहा जाता है। और ये पहले ऐसे कैप्टन हैं जिन्होंने तीनों जो आईसीसी ट्रॉफीज़ होती हैं वो अपने नाम करी, अपने अपने देश के नाम करी। तो फर्स्ट कैप्टन है, ध्यान रखिएगा। कैप्टन तो कूल है ये बहुत, ठीक है। और फिनिशर कैसे याद करेंगे, देखो आपने देखा होगा ना कि ये कीपिंग करते हैं, विकेट कीपिंग, और निशाना देखा ना कितना एकदम, मतलब एक सेकेंड, माइक्रो सेकेंड में एकदम निशाना लगा देते हैं। तो इतने फिनिशर हैं, मतलब इनके हाथ में फिनिशिंग बहुत है। तो ऐसे भी आप लोग इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट है देखिए रोहित शर्मा, और रोहित शर्मा को हिटमैन के नाम से जाना जाता है। भाई क्रिकेट तो सब दीवानी है, क्रिकेट प्लेयर्स तो सभी को पता होंगे। अब देखिए रोहित में हिट आ रहा है, आ रहा है ना हिट, और हिटमैन इनका नाम ही है, तो यहाँ से तो हम रिलेट कर सकते हैं। इसके बाद है विश्वनाथ आनंद, और इनको लाइटनिंग किंग के नाम से जाना जाता है, चेस प्लेयर है, पहले ग्रैंड मास्टर ऑफ इंडिया 1988। चलिए क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए दे देती हूँ, ये तो पहले ग्रैंड मास्टर थे, आप करंट में बताइएगा, करंट में रिसेंटली कौन ग्रैंड मास्टर है और कौन से नंबर के हैं, तो यही आपका होमवर्क क्वेश्चन है। देखो विश्वनाथन आनंद, इनको किस नाम से जाना जाता है, लाइटनिंग किंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो विश्व में अगर हर जगह लाइट हो, मान लीजिए कि जैसे आपने देखा हो ना बहुत जगह अभी तक लाइट नहीं पहुंची अगर, तो वहाँ के लोगों का जीवन अभी ऐसे ही अस्त व्यस्त है थोड़ा सा, because light से काफ़ी हेल्प हो जाती है इंसान की। तो अगर विश्व में हर जगह लाइट होगी तो आनंद ही आनंद हो जाएगा, ठीक है। तो विश्व से विश्वनाथ आनंद और लाइट से लाइटनिंग किंग हो गया। नेक्स्ट is Usain bolt, कौन नहीं जानता भाई, सब जानते हैं, एथलीट हैं ये, इनको किंग ऑफ एथलेटिक्स कहा जाता है, स्प्रिंटर किंग है ये, fastest man on the earth है, ठीक है। देखो ये बहुत ही फास्ट दौड़ते हैं, इसलिए इनका नाम फास्टेस्ट मैन रखा गया है। फास्टेस्ट मैन है तो किंग तो होंगे ही ऑब्वियसली। तो अब ये एथलीट से बिलोंग करते हैं तो एथलेटिक्स किंग है ये और स्प्रिंटर किंग है, ठीक है, हो गया याद। चलिए हिमा दास असम स्टेट से बिलोंग करती हैं, बिल्कुल याद रखिएगा, एक बहुत बार एग्जामिनर ने यही पूछा है कि हिमा दास कौन से राज्य से संबंधित हैं, ठीक है। एथलीट हैं और इन्हें ढींग एक्सप्रेस कहा जाता है। देखो ढींग एक्सप्रेस इनका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि असम के एक जगह है ढींग, वहाँ से ही बिलोंग करती हैं, तो इनको ढींग एक्सप्रेस कहा जाने लगा, ठीक है। और ये पहली एथलीट है जिन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया और गोल्ड मेडल भी लेके आई I A A F world under twenty championship में, तो इनका नाम ध्यान रखिएगा। इसके बाद है पेस एंड भूपति। देखो जब ये दोनों मिलते हैं, मतलब इन दोनों को एक साथ अगर देखें तो इनको इंडियन एक्सप्रेस कहा जाता है, टेनिस से बिलोंग करते हैं। तो हम लोग ऐसे भी याद कर सकते हैं कि इंडिया में पति के पतियों के पास पैसे कभी नहीं रहते, है ना, पत्नियां ले लेती है, लाइक ऐसा मज़े वाली ट्रिक दे रहे हैं। तो पेस से हमने पैसे बनाया, भूपति से हमने पति रिलेट किया और इंडियन से इंडिया। तो जब आप इन दोनों को याद करोगे तो इंडियन एक्सप्रेस। लेकिन अगर खाली पेस की बात होगी, लिएंडर पेस इनका नेम है, सिंगल अगर इनकी बात हो रही है तो इनका निकनेम है पॉकेट डायनेमो। तो फिर पॉकेट में भी पैसे कहाँ मिलते हैं, तो पॉकेट में पैसे, ठीक है, और वो पति वाला पैसे था तो पति से भूपति भी मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। जब दोनों का नाम आएगा तो इंडियन एक्सप्रेस और खाली लिएंडर पेस का बोला तो पॉकेट डायनामो। नेक्स्ट है देखिए बाईचुंग भूटिया, और इनको सिक्किम स्नाइपर के नाम से जानते हैं और फुटबॉल से इनका संबंध है, ठीक है। तो फुटबॉल से संबंध है, ये आप डायरेक्ट ही याद करेंगे बिल्कुल आप। चलिए नेक्स्ट देखिए रोजर फेडरर, और ये स्विट्ज़रलैंड से बिलोंग करते हैं। जितने भी देखिए टेनिस Players हैं और ये सब है, मैंने इनका कंट्रीज़ भी लिखी है क्योंकि यहाँ से कंट्री पूछ लेते हैं। और इनका निक नेम है the Swiss maestro और ये टेनिस प्लेयर हैं। तो देखिए रोजर फेडरर में हम लोग स्विट्ज़रलैंड रिलेट कर लेंगे तो स्विस तो हमें वैसे ही रिलेट हो जाएगा स्विट्ज़रलैंड से, ठीक है। तो स्विट्ज़रलैंड की खूबसूरती देख के रोज़ वहाँ जाने का मन करता है, तो रोज़ से हो जाएगा आप लोगों का रोजर फेडरर, ठीक है। उसके बाद है राफेल नदाल, और ये स्पेन के प्लेयर हैं। इनको दो नाम से जानते हैं, किंग ऑफ क्ले और स्पेन रेजिंग बुल, दोनों इनके नाम हैं। ये भी टेनिस प्लेयर हैं। सो देखिए हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं कि क्ले में, भाई अगर क्ले में बुल से खेलोगे तो पेन तो होगा ही ना, तो क्ले से किंग ऑफ क्ले हो गया, बुल से स्पेन रेजिंग बुल हो जाएगा और पेन से स्पेन हो जाएगा, ठीक है। तो याद हो जाएगा हम लोगों को। इसके बाद है नोवाक जोकोविच, ये सर्बिया के प्लेयर हैं और इनको द सर्बिनेटर कहा जाता है, ठीक है। तो अब ये सर्बिनेटर, देखो सर्बिया से सर्बिनेटर बन जाएगा। और अगर हम नोवाक को सर्बिया से कैसे रिलेट करें तो देखिए आपने नोवा के नोवा के आपने प्रोडक्ट्स देखे होंगे ना, जो हेयर अप्लायंसेस आते हैं, तो हेयर अप्लायंसेस जो होते हैं वो कहाँ यूज़ करोगे भैया, अपने सर के लिए तो यूज़ करोगे, पैरों के लिए थोड़े ना यूज़ करोगे। तो नोवा के अप्लायंसेस को हम सर पे यूज़ करते हैं, तो सर से सर्बिया और सर्बिया से सर्बिनेटर, ठीक है, हो गया याद। चलिए सेरेना विलियम्स ये अमेरिका की प्लेयर हैं और इनको बीस्ट ऑफ बर्डन कहा जाता है। तो देखिए सेरेना से हम लोग बनाएंगे शेर, और शेर को हम लोग बीस्ट से रिलेट कर सकते हैं। तो जैसे ही बीस्ट आएगा तो याद आ जाएगा बीस्ट ऑफ बर्डन। नेक्स्ट है देखिए शोएब अख्तर, पाकिस्तानी प्लेयर थे ये, अभी तो रिटायर हो चुके हैं और रावलपिंडी एक्सप्रेस नाम से जाने जाते हैं, हैं ये, और इनको क्रिकेट से बिलोंग करते हैं, सभी को पता होगा। चलिए ऐसे याद कर सकते हैं कि अक्सर अख्तर से आप लोग अक्सर बनाओ कि अक्सर शो करने वाले लोग जो होते हैं वो पिंड में ही रह जाते हैं, बाकी एक्सप्रेस की तरह आगे बढ़ जाते हैं। देखो पिंड का मतलब है अपनी ही जगह रह जाते हैं, अपने घर में ही रह जाते हैं, कहीं वो ग्रो नहीं कर पाते, ठीक है, कि वो क्योंकि वो शो ऑफ करते रहते हैं हर टाइम। लेकिन जो लोग मेहनत करते हैं वो एक्सप्रेस की तरह, एक्सप्रेस है ना चलती रहती है एकदम फास्ट स्पीड से, तो एक्सप्रेस की तरह आगे बढ़ जाती हैं, ठीक है। तो अख्तर और शो, शो से शोएब हो जाएगा और पिंडी से रावलपिंडी। नेक्स्ट है सुनील गावस्कर और इनको the first little master of India कहते हैं, क्रिकेट से बिलोंग करते हैं। आप ऐसे याद कर सकते हो कि देखो आपने देखा होगा ना कि जो गाने के शोज़ आते थे उनमें एक शो आता है लिटिल मास्टर, तो ऐसे भी याद कर सकते हो गाने के शो में लिटिल मास्टर जो है वो इंडिया में शो आता है, तो लिटिल मास्टर से याद आ जाएगा, तो first little master of India. Next है कपिल देव, इनको हरियाणा हरिकेन के नाम से जानते हैं। तो कपिल देव से हम लोग देव से हम लोग देवता बनाएंगे, ठीक है, कि हर जगह देखो आजकल आपको पता है कि हर जगह हरिकेन्स यानी तूफान साइक्लोन आ रही हैं, सिर्फ हमें कौन बचा सकते हैं, देवता ही बचा सकते हैं, तो देवता से हो जाएगा आपका कपिल देव। क्लियर। इसके बाद है राहुल द्रविड़, इनको दो नाम से बुलाते हैं, the wall और जैमी। तो राहुल ने ना क्या कर दिया, देखो राहुल कोई लड़का है, बच्चा है छोटा सा, उसने वॉल पर जैम लगा दिया। भाई उससे कहा था कि ब्रेड पर जैम लगा, उसने जाके वॉल पर जैम लगा दिया, तो जैम से हो गया जैमी और वॉल से क्या हो गया the wall. Next है वीरेंद्र सहवाग, नवाब ऑफ नजफगढ़ और सुल्तान ऑफ मुल्तान, इन दोनों नाम से इनको जाना जाता है। तो देखिए नवाब और सुल्तान ये बहुत वीर होते हैं, ठीक है, नवाबों का भी एक, एक अंदाज होता है ना वीरों जैसा, तो वीर से वीरेंद्र सहवाग हो जाएगा। यह नवाबों का स्वैग होता है, तो स्वैग से भी सहवाग बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं। इसके बाद देखिए हमारा क्या है, अनिल कुंबले, ठीक है। तो अनिल कुंबले को निकनेम है इनका जंबो। तो देखो कुंबले से हम लोग बना सकते हैं कुंभ। आपने देखा होगा ना कि कुंभ के मेले में भीड़ कितनी होती है, तो जब हमने कुंभ के मेले की भीड़ देखी ना तो हम जम गए, जम गए कि अरे यार अब निकलने की जगह ही नहीं है, क्योंकि इतनी भीड़ होती है कि आप जम ही जाते हो, कहीं निकलने की जगह ही नहीं मिलती। तो जम से क्या हो जाएगा, जम्बो हो जाएगा। इसके बाद है देखिए युवराज सिंह। युवराज सिंह को सिक्सर किंग के नाम से जानते हैं। आपने युवराज सिंह के भाई जब भी नाम आता है तो हमें छः छक्के याद आ जाते हैं भाई उनके, तो छः छक्के उन्होंने लगाए थे तो इसलिए उनको सिक्सर किंग कहा जाने लगा। नेक्स्ट है हरभजन सिंह और इनको the Turbanator कहा जाता है और स्पोर्ट्स तो क्रिकेट सभी को पता है। देखो टर्बनेटर से हम लोग तुड़ तुड़ बनाएंगे, ऐसा ना पंजाबियों में सरदारों में गाना है था तुनक तुनक तुन तुनक तुनक तुन, तो तुड़ तुड़ से हम लोग टर्बनेटर बनाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग गाने से रिलेट कर रहे हैं। इसके बाद है क्रिस गेल और इनका निकनेम है यूनिवर्स बॉस और मास्टर स्टॉर्म। भाई इनके जो स्ट्रोक्स होते हैं, मतलब ये जो खेलते हैं ना वो इतने लंबे लंबे शॉट लगाते हैं, ऐसा लगता है कि तूफान आ गया यूनिवर्स में। तो यूनिवर्स से हो जाएगा यूनिवर्स बॉस और तूफान यानी स्टॉर्म से मास्टर स्टॉर्म हो जाएगा।
इसके बाद है पेले, ये फुटबॉलर हैं ब्राज़ील के और इनको ब्लैक पर्ल के नाम से जाना जाता है। तो पेले से पर्ल, पेले पर्ल, थोड़ा थोड़ा आप लोग मिसमैच कर सकते हैं तो यहाँ से याद हो जाएगा। तो ये था हमारा लास्ट। अब लोग थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, देखते हैं आप लोगों को कितना याद है। ये पहला देखिए क्या है, king of clay. King of clay किस पर्सन को कहा जाता है? जल्दी से आप लोग साथ में आंसर लगाएंगे। देखिए हमने इसको याद किया था कि क्ले में बुल से खेलोगे तो पेन तो होगा ही, ठीक है, और पेन राफेल नदाल स्पेन से बिलोंग करते हैं, तो राफेल नदाल यहाँ पर सही आंसर है, ठीक है। और बुल वाला भी आपको सिर्फ एक वर्ड चाहिए, अगर आपको पूरा भी याद नहीं हो रहा तो don't worry, एक वर्ड ही आपको आ जाएगा ना, तो आप एग्जाम में टिक लगा के तो आ ही जाओगे। इसके बाद है हिमा दास। देखो हिमा दास जो है वो असम में एक जगह है छोटी सी ढींग, वहाँ से बिलोंग करती हैं, तो इनको ढींग एक्सप्रेस जो है कहा जाने लगा। इसके बाद है मिल्खा सिंह का सरनेम बताना है, तो मिल्खा सिंह पे भाग मिल्खा भाग मूवी बनी थी, तो हम भाग से लगाएंगे कि ऐसे भागो, बिल्कुल उड़, ऐसे भागो ऐसा लगे कि उड़ रहे हो, या वो इतना तेज़ भागते हैं कि ऐसा लगता है कि उड़ रही हूँ, तो उड़ना यानी फ्लाई, और इनको फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। इसके बाद है Rawalpindi express is the nickname of which player. तो देखो हमने बोला था ना पिंड से, हमने पिंडी से पिंड बनाया था कि जो लोग शो करते हैं, ठीक है, अक्सर ऐसा होता है कि वो पिंड में ही रह जाते हैं, बाकी सब लोग निकल जाते हैं एक्सप्रेस की तरह, तो शो से शोएब हो जाएगा। तो शोएब मलिक भी मत लगाइएगा क्योंकि मैंने आपको अक्सर भी रिलेट करना है, तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो शोएब अख्तर हो जाएगा। इसके बाद है उड़नपुरी उड़न परी के नाम से कौन सी महिला एथलीट जानी जाती है? तो देखो पीटी उषा का मैंने आपको एक तो गोल्डन गर्ल बताया था और एक पियर रोली एक्सप्रेस बताया था। एक और नाम इनका याद रखिएगा, इनको उड़न परी भी कहा जाता है, ठीक है। तो अब आपको जब पेमेंट मिल गई, इतनी अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल गई, तो ऐसा मत करो कि उड़ने लगो, तो ऐसे बना सकते हो साथ ही में इसको भी। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा पीटी उषा हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे सारे questions. I hope so this will be clear, video बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुई होगी। एंड जो मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा है आप लोग प्लीज़ उसका होमवर्क में आंसर ज़रूर करिएगा कि करंट टाइम में ग्रैंड मास्टर कौन है और कौन से नंबर की हैं, ठीक है। तो I hope so ये वीडियो आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प करेगी और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। So thank you so much.